Hello friends, welcome to GULYANI CLASSES। आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे advantages of debentures. Let's start. सबसे पहली एडवांटेजेस आती है from company point of view. Number one, retention of control. देखिए, कंपनी को ये फ़ायदा होता है डिबेंचर इशू करने से कि जो एग्जिस्टिंग ओनर है, जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है, डिबेंचर इशू करने से उनके जो ओनरशिप है उस पर कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं आता। क्यों? क्योंकि जो डिबेंचर होल्डर्स हैं उनके पास कोई वोटिंग राइट नहीं होता, वो कंपनी की जनरल मीटिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, वो कंपनी के लिए सिर्फ एक क्रेडिटर होते हैं। तो इससे फ़ायदा ये होता है कि जो, जो भी फंड्स हैं वो भी रेज हो जाते हैं और जो कंपनी की ओनरशिप है, जो एग्जिस्टिंग ओनर है, उनकी जो ओनरशिप का जो परसेंटेज है, जो प्रोपोर्शन है, उसमें कोई भी डाइल्यूशन नहीं आता। ये भी एक वन ऑफ द बेनिफिट है। सेकंड जो एडवांटेज आती है वो आती है lower and fix rate of interest. देखिए, डिबेंचर पर जो इंटरेस्ट दिया जाता है वो जो शेयर्स पे डिविडेंड के कंपैरिजन में काफ़ी कम होता है और ये जो इंटरेस्ट की रेट होती है वो भी फिक्स होती है। यानी कि जैसे जैसे कंपनी जो है ग्रो करेगी तो उसके साथ जो है इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ेगी, वो फिक्स ही रहेगी और जिससे जो कंपनी की ग्रोथ का जो बेनिफिट है वो शेयर होल्डर को तो ट्रांसफ़र होगा, वो बेनिफिट जो है डिबेंचर को होल्डर को नहीं मिलेगा। तो ये भी कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से एक one of the best advantage है, क्योंकि जो कंपनी की जो कॉस्ट है वो बिल्कुल स्टेबल रहती है, फिक्स रहती है, उसमें चेंज नहीं आता। थर्ड जो एडवांटेज आती है वो आती है Long term Funds. जो debentures हैं वो काफ़ी लॉन्ग टर्म के लिए इशू किए जाते हैं, ये मैक्सिमम ट्वेंटी ईयर्स के लिए इशू किए जा सकते हैं। तो इससे जो फंड्स रेज होता है उस फंड्स का utilization company long term projects के लिए कर सकती है, यानी कि प्लांट एंड मशीनरी या फिक्स असेट्स को खरीदने में कर सकती है, जहाँ पर बहुत लेट जो है अर्निंग आनी शुरू होती है। तो कंपनी के लिए वन ऑफ द बेनिफिट्स है कि वो Long term Funds के रूप में इसको यूज़ कर सकती है। नेक्स्ट जो एडवांटेज आती है वो आती है possibility of trading on equity. जैसे प्रेफरेंस शेयर्स भी जो है ट्रेडिंग ऑन इक्विटी का बेनिफिट प्रोवाइड करते हैं, लेकिन जो debentures हैं वो one of the best trading on equity का बेनिफिट प्रोवाइड करते हैं। अगर कंपनी जो है काफ़ी कम रेट पे जो है डिबेंचर को इशू करके फंड रेज कर लेती है और कंपनी जो ग्रो कर रही है वो कंपेरेटिवली इंटरेस्ट रेट के कंपैरिजन में ज़्यादा रेट से ग्रो कर रही है, तो कंपनी को ट्रेडिंग ऑन इक्विटी का बेनिफिट मिलता है। इसको हम एक एग्जांपल से समझ सकते हैं कि मान लीजिए कंपनी जो है डिबेंचर को एट परसेंट इंटरेस्ट रेट पे इशू करती है और जो कंपनी है वो ट्वेंटी परसेंट की ग्रोथ रेट से ग्रो कर रही है, तो कंपनी को जो है one of the best benefit मिलेगा, क्योंकि कंपनी को फ़ायदा तो ट्वेंटी परसेंट की रेट से होगा, लेकिन कंपनी को उस फंड्स पर जो अमाउंट पे करना पड़ेगा वो केवल एट परसेंट से पे करना पड़ेगा। तो डिबेंचर इशू करके जो कंपनी है वो ट्रेडिंग ऑन इक्विटी का फ़ायदा उठा सकती है। नेक्स्ट जो एडवांटेज आती है वो आती है Flexibility in Capital Structure.
डिबेंचर इशू करने से जो कंपनी का कैपिटल स्ट्रक्चर है वो काफ़ी फ्लेक्सिबल हो जाता है, क्योंकि जब कंपनी चाहे उसे लगे कि उनके पास ज़्यादा फंड्स हैं, वो इन डिबेंचर को रिडीम करके जो है ओवर कैपिटलाइजेशन की प्रॉब्लम से अपने आप को बचा सकते हैं। लेकिन ये जो जो ऑप्शन है वो इक्विटी शेयर इशू करने पर नहीं मिलता था। तो डिबेंचर इशू करने से जो है कंपनी की जो कैपिटल स्ट्रक्चर है उसमें जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो बढ़ जाती है। ये भी एक वन ऑफ द एडवांटेज है कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट एडवांटेज क्या आती है कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से? सिक्स्थ आती है Income Tax Benefit. देखिए, जो डिबेंचर पर इंटरेस्ट पे किया जाता है वो चार्ज ऑन प्रॉफिट माना जाता है। चार्ज ऑन प्रॉफिट का मतलब है कि कंपनी के जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाए जाते हैं उसमें interest on debenture as a expense show किया जाता है, जिसका फ़ायदा ये होता है कि जो कंपनी के नेट प्रॉफिट्स आते हैं उस पर कंपनी को टैक्स कम पे करना पड़ता है। तो ये जो टैक्स बेनिफिट है ये भी एक ग्रेट एडवांटेज है कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि हमें डिबेंचर को इशू करने पर मिलती है। कुछ एक advantages investor point of view से भी हैं, वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले Security. देखिए, अगर डिबेंचर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो जो डिबेंचर में अमाउंट इन्वेस्टमेंट है वो काफ़ी सेफ है as compare to preference share और इक्विटी शेयर, क्योंकि अगर मान लीजिए कंपनी का लिक्विडेट होती है तो इनका जो अमाउंट है, यानी कि जो डिबेंचर का प्रिंसिपल अमाउंट है वो पहले पे किया जाएगा as compare to preference shares और इक्विटी शेयर। और जनरली जो डिबेंचर होते हैं वो सिक्योर होते हैं, यानी कि वो कंपनी के एसेट्स पर चार्ज डालते हैं। अगर किसी वजह से कंपनी इनका अमाउंट टाइमली पे नहीं कर पाती तो वो कंपनी के असेट्स को मार्केट में सोल्ड आउट करके अपना पैसा वसूल कर सकते हैं। तो ये भी one of the great advantage है इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से। सेकंड जो एडवांटेज आती है वो आती है Regular Income, क्योंकि जो डिबेंचर पर जो इंटरेस्ट है वो चार्ज ऑन प्रॉफिट होता है, तो उस केस में जो इंटरेस्ट है वो डिबेंचर होल्डर को हर हाल में पे किया जाता है, चाहे कंपनी को प्रॉफिट्स हो या ना हो। यानी कि जिस तरीके से जो डिविडेंड है प्रेफरेंस शेयर या इक्विटी शेयर पर वो डिपेंड करता है कंपनी के प्रॉफिट्स पर। जिस साल कंपनी को प्रॉफिट्स होते हैं वो भी सफिशिएंट क्वांटिटी में होते हैं और एज वेल एज जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है वो रिकमेंड करते हैं तभी डिविडेंड मिलता है प्रेफरेंस शेयर या इक्विटी शेयर पर। लेकिन डिबेंचर के केस में ऐसा नहीं है, डिबेंचर होल्डर को इंटरेस्ट हर हाल में मिलेगा चाहे कंपनी को प्रॉफिट्स हो या ना हो। तो ये भी एक ग्रेट एडवांटेज है इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट जो एडवांटेज आती है वो आती है Liquidity. देखिए, जनरली जो डिबेंचर है वो एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए इशू किए जाते हैं। जैसे ही वो पीरियड कंप्लीट होता है जो कंपनी है वो डिबेंचर होल्डर को उसका पैसा वापस कर देती है, यानी कि डिबेंचर रिडीम कर देती है। इसके अलावा एक और बेनिफिट है, ये डिबेंचर जनरली क्या होते हैं कि कम जो स्टॉक एक्सचेंज है वहाँ पर लिस्ट होते हैं, यानी कि सेकेंडरी मार्केट में इनकी ट्रेडिंग होती है। जब भी डिबेंचर होल्डर को लगे कि उसे पैसे की ज़रूरत है वो इन debentures को सेकेंडरी मार्केट में सोल्ड आउट करके, ओपन मार्केट में सोल्ड आउट करके अपना पैसा रिसीव कर सकते हैं। तो ये भी एक ग्रेट Liquidity प्रोवाइड करता है डिबेंचर होल्डर को। तो ये कुछ एक एडवांटेजेस थी कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से एज वेल एज इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से।
दोस्तों, इस सब्सक्रिप्शन बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियो लेक्चर नहीं देखा है तो इस लिंक को क्लिक करके आप हमारा प्रीवियस वीडियो लेक्चर देख सकते हैं। साथ ही प्लेलिस्ट लिंक को क्लिक करके अब तक के हमारे सारे वीडियो लेक्चर देख सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो लेक्चर के साथ बहुत जल्दी। Thank you.